दोस्तों, अगर आप यूज करते हो Samsung Galaxy F54 5G का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में डुअल सिम सेटिंग करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं सिम टू से इंटरनेट चलाना या सिम वन से इंटरनेट चलाना, या आप किसी को कॉल करते हैं, आप चाहते हैं यहाँ पे आपसे पूछना चाहिए किस सिम से कॉल करना, सिम वन से या सिम टू से कॉल करना है, या आपको सिर्फ डायरेक्ट सिम वन से लगना चाहिए या डायरेक्ट सिम टू से लगना चाहिए, सिम की सारी सेटिंग मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाओ, यहाँ पे कनेक्शन का ऑप्शन सबसे ऊपर मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लो। कनेक्शन के ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करते हो, यहाँ पे नीचे सिम कार्ड मैनेजर नाम से ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करो। सिम कार्ड मैनेजर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप जो है कॉल्स का ऑप्शन है, देख सकते हो बीच में कॉल्स पर क्लिक करके ऑलवेज कर देंगे तो हमेशा पूछेगा किस सिम से आपको कॉल करना है। सिम टू कर देंगे, डायरेक्ट सिम टू से लग जाएगा। मैंने ऑलवेज किया है, यहाँ पे देख रहे हैं पूछ रहा है कि सिम से कॉल करना, जैसे कॉल करते हैं हम। अब इसके बाद इसको हम कट कर देते हैं। और दूसरा तरीका है, सॉरी जो है यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है मैसेज का, मैसेज किस सिम से करना है, मोबाइल डाटा किस सिम से यूज करना है, यहाँ पे आप चूज कर सकते हो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए।